हेलो फ्रेंट्स मैं हूं संच्छ राम में स्वागत करती हूं आपका हमारे चैनल अविद अकैडमी में अविद अकैडमी एक करेर कंस्टेंसी होने के साथ साथ डिजिटल मार्किटिंग इंसिटुट भी है तो आईए आज मैं गॉर्मेंट जॉप की जॉप सिरीज में एक और जॉप एड़ करने जा रही हूं जो कि कॉल इंडिया M.T. Recruitment 2019 की है और जो की निकाली है management training vacancy और जो last date apply करनी की 19 January 2020 है और जो post निकाली गई है वो है 1326 यहाँ पे pay skill है 50,000 पर मन्त तो आईए अब मैं आके बात करने जा रही हूं कि कुस-किस जॉप को categories wise बाटा गया है तो इन जॉपस को अलग-अलग category में बाटा गया है जैसे meaning की 288 है और जनरल के लिए 170 सीट से निकाली गई है AWS के लिए 29, SC के लिए 43, ST के लिए 22 और OBC के लिए 77 वैसे ही यहाँ पे electronic, mechanical, civil और cold preparation के लिए इनके लिए बे अलग-अलग post निकाली गई है जिसके जो अलग-अलग divide कर दी गई है वह आप क्लिक करके आप इस notification पर जाके देख सकते हैं तो आईए आप मैं eligibility criteria की बात करती हूँ तो यहाँ पे meaning, electronic, और mechanical साथ ही जितनी भी पोस्ट है सब के लिए जो age limit है वह 30 years और साथ ही जैसे कि मीनिंग electronic, mechanical और civil के लिए जो education qualification है वह है BE, B.Tech और B.Sc. और with 60 marks उपके होने चाहिए वही call profession के लिए systems material management के लिए आपका B.E.O. होना जरूरी है यानि की B.Tech और B.Sc. Engineering में जिसमें आपका computer engineering ITE with M.C.A. with 60% होना चाहिए और finance and accounts के लिए आपकी qualification CEA और ICWA है वही personal और HR के लिए आपका graduate होना चाहिए 2 years का full-time graduate degree, PG diploma, post graduate for management with specialization. Marketing and sales के लिए recognized degree होना चाहिए 2 years की और साथ ही 60% आपके marks होने चाहिए Community development के लिए आपके minimum 2 years होने चाहिए full-time post graduate और post होनी चाहिए आपकी graduate diploma होना चाहिए 2 years का और किसी university से और जो आपकी age calculate की जाएगी यहां पर वह है 14 2020 यहां कि एक April 2020 से गिनी जाएगी और साथ ही जो age limit है 30 years ही मैं आपका value बता चुकी हूँ ता ही अब मैं आगे बात करेंगे यहां पर के लिए के लिए 1000 है वहीं SCSTPW के लिए कोई फीस नहीं है और जो examination fee है वो आप online कर सकते हैं अब मैं आगे updates के बारें बात करने चाहरी हूँ तो last date है 21, starting date है 21 December 2019 और जो last date है 19 January 2020 और जो exam होगा वो computer based होगा और जो exam हो सकता है 27-28 February में हो सकता है CIL management training recruitment 2019 की vacancy के बारे में आप जानी गए हैं अगर आप इसका link क्लिक करना चाहते हैं तो आप मेरी वीडियो के description में एक link दे रखा है आप notification के link को भी क्लिक कर सकते हैं और साथ में अगर आप apply करना चाहते हैं तो आज से application start हो चुकि आप apply भी कर सकते हैं और अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगाए तो प्लीज लाइक किजिए और सब्सक्राइब किजिए मेरे चैनल प्लीज वीडियो तो प्लीज ब्सक्राइब कर दो कि आप लिए।